हेलो फ्रेंड्स, अगर आपने भी अभी तक अपने PAN Card को अपने Aadhar Card से लिंक नहीं किया है तो आपका जो PAN Card है वो इनएक्टिव हो गया होगा। तो ऐसे में आपको अपने PAN Card को फिर से एक्टिव कराना होगा, क्योंकि गवर्नमेंट के न्यू रूल के मुताबिक हम सभी को अपने PAN Card को अपने Aadhar Card से लिंक कराना ज़रूरी है। लिंक नहीं करेंगे तो हमारा जो PAN Card है वो ऑटोमेटिकली इनएक्टिव होगा। इसलिए आपको अपने PAN Card को अपने Aadhar Card के साथ लिंक कराना मैंडेटरी है। आज नहीं तो कल आपको लिंक करवाना ही होगा, नहीं तो आप अपना जो फाइनेंशियल वर्क होगा वो आप कर नहीं पाएंगे फ्यूचर में, क्योंकि आपका PAN Card बैन हो जाएगा, मतलब इनएक्टिव हो जाएगा। तो इस वीडियो में हम देखेंगे कैसे हम अपने PAN Card को अपने Aadhar Card के साथ लिंक कर सकते हैं 2024 में। तो चलिए बिना देरी किए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। इसे मैं अपने कंप्यूटर पर करके दिखा रहा हूँ, आप अपने मोबाइल से भी इसे कर पाएंगे। आप अपने मोबाइल पे कोई सा भी एक ब्राउज़र को ओपन करिएगा, उस ब्राउज़र को आप डेस्कटॉप मोड कर लेना। उसके बाद बिल्कुल ऐसा इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा अपने फ़ोन पे भी। तो यह गूगल में आके हम सर्च करेंगे income tax dot G O V dot in और सर्च करेंगे। इसके बाद फर्स्ट जो लिंक आपको दिखाई देगा income tax dot G O V dot in का, इस पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद इनकम टैक्स का ऑफिशियल वेबसाइट निकल कर आएगा आपके सामने। यहाँ आपको पहले देखना है आपका जो PAN Card है वो आपके Aadhar Card के साथ लिंक है या नहीं, वो आपको पहले चेक कर लेना है। उसके लिए यहाँ लेफ्ट साइड पे आपको क्विक लिंक्स का सेक्शन दिखाई देगा। यहाँ सेकंड ऑप्शन आपको लिंक आधार स्टेटस का दिखाई देगा, तो यहाँ लिंक आधार स्टेटस पे क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ आप अपना PAN Card नंबर एंटर करेंगे। इसके बाद नीचे अपना Aadhar Card नंबर एंटर करेंगे और यहाँ व्यू लिंक आधार स्टेटस पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ मैंने अपना PAN Card और Aadhar Card नंबर फिल कर दिया है। अभी मैं यहाँ व्यू लिंक आधार स्टेटस पे क्लिक करता हूँ तो आपके सामने एक पॉपअप निकल कर आएगा। यहाँ अगर आपका PAN Card और Aadhar Card link नहीं होगा तो यहाँ लिखा आएगा PAN not linked with Aadhaar, please click on link Aadhaar link to link your Aadhaar with PAN. तो यहाँ बोला गया है कि यहाँ पे जो PAN Card है वो Aadhar Card के साथ लिंक नहीं है। तो यहाँ हम लिंक करने के लिए यहाँ लिंक आधार पे भी क्लिक कर सकते हैं, या फिर इनकम टैक्स के ऑफिशियल वेबसाइट के होम पेज पे आपको लिंक आधार स्टेटस का जो ऑप्शन था उसके नीचे आपको लिंक आधार बोल के एक ऑप्शन दिखाई देगा, उस पर आप क्लिक करेंगे तो सेम पेज निकल कर आएगा आपके सामने। तो यहाँ हम लिंक आधार पे ही क्लिक करते हैं। तो यहाँ नेक्स्ट पेज निकल कर आएगा आपके सामने। यहाँ हम फिर से अपना PAN Card और Aadhar Card नंबर यहाँ टाइप करेंगे और यहाँ वैलिडेट पे क्लिक करेंगे। इसके बाद एक पॉपअप निकल कर आएगा आपके सामने। यहाँ नीचे continue to pay through e pay tax, इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद नेक्स्ट पेज निकल कर आएगा।
तो यहाँ हम अपना PAN Card नंबर फिर से टाइप करेंगे। इसके बाद सेम पैन नंबर को यहाँ फिर से कंफर्म करेंगे और इसके बाद अपना कोई भी एक मोबाइल नंबर यहाँ पे टाइप करेंगे और यहाँ कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। तो यहाँ मैं कंटिन्यू पे क्लिक करता हूँ। इसके बाद आपने जो भी मोबाइल नंबर वहाँ पे फिल किया था उस पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। वो ओटीपी आप यहाँ टाइप करेंगे और यहाँ कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। इसके बाद you have successfully verified through mobile OTP लिखा आ जाएगा। यहाँ नीचे आपका PAN Card नंबर शो करेगा और यहाँ आपका नाम शो करेगा। यहाँ हम नीचे कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। इसके बाद नेक्स्ट पेज निकल कर आएगा आपके सामने। यहाँ आपको चार ऑप्शंस देखने को मिलेगा। तो यहाँ हम अपने PAN Card को Aadhar Card से लिंक करने के लिए यह इनकम टैक्स का जो ऑप्शन है पहला वाला, उस पर प्रोसीड पे क्लिक करेंगे। इसके बाद न्यू पेमेंट बोल के पेज निकल कर आएगा। यहाँ असेसमेंट ईयर में हम 2024-25 को सिलेक्ट करेंगे और इसके बाद टाइप ऑफ पेमेंट पे क्लिक करेंगे और यहाँ से हम एक ऑप्शन को चूज करेंगे, वो है अदर रिसिप्ट्स। यहाँ हम अदर रिसिप्ट को सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद है सब टाइप ऑफ पेमेंट। तो यहाँ जो पहला जो ऑप्शन है fee for delay in linking PAN with Aadhaar, क्योंकि हम अपने PAN Card को Aadhar Card से लिंक करवा रहे हैं तो यहाँ हम इस ऑप्शन पे ही टिक करेंगे और यहाँ नीचे कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। इसके बाद ये पेज निकल कर आएगा। यहाँ नीचे आपको टोटल अमाउंट शो करेगा कितना आपको पे करना होगा, जैसे कि वन थाउजेंड हमें पे करना होगा। तो यहाँ नीचे कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। इसके बाद पेमेंट मेथड सेलेक्ट करने के लिए बोला जाएगा किस मेथड से हम अपना पेमेंट करना चाहते हैं वो हम यहाँ पे सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस आपको देखने को मिलेगा, जैसे कि पहला है नेट बैंकिंग। आप अपने नेट बैंकिंग के थ्रू यहाँ पे पेमेंट कर सकते हो, या फिर अपने डेबिट कार्ड से भी यहाँ पे पेमेंट कर सकते हो, या फिर लिखा है पे एट बैंक काउंटर, मतलब आप बैंक काउंटर पे जाके भी ये जो पेमेंट है इसे आप कर सकते हो। इसके बाद आप आरटीजीएस या फिर एनईएफटी से पेमेंट कर सकते हो। और सबसे लास्ट में है payment gateway including UPI and credit card. तो यहाँ से आप अपने यूपीआई से भी पेमेंट कर सकते हो या फिर अपने क्रेडिट कार्ड से भी पेमेंट कर सकते हो। तो यहाँ पे हम अपने यूपीआई से पेमेंट करेंगे और यहाँ नीचे आपको कुछ बैंकों का नाम यहाँ पे दिखाई देगा। तो इनमें से आप कोई सा भी एक बैंक को यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो। मैं यहाँ पे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को सिलेक्ट करूँगा और यहाँ नीचे कंटिन्यू पे क्लिक करूँगा। इसके बाद पेज को थोड़ा नीचे लेके जाएंगे तो यह फिर से आपको अमाउंट दिखाई देगा कितना हमको पे करना है। पेमेंट करने के लिए यहाँ पे नाउ पे क्लिक करेंगे। इसके बाद एक पॉपअप निकल कर आएगा आपके सामने। यहाँ हम I agree पे टिक करेंगे और सबमिट टू बैंक पे क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे आपको फिर से दो ऑप्शन देखने को मिलेगा। तो पहला है net banking, Aadhaar bank net banking का, तो आप यहाँ से नेट बैंकिंग के थ्रू भी पेमेंट कर सकते हो। और सेकंड है अदर पेमेंट मोड्स, यूपीआई, जैसे कि यूपीआई हो गया, तो यहाँ हम यूपीआई से पेमेंट करेंगे, इसलिए यहाँ इस ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे यूपीआई वाला। इसके बाद यहाँ फिर से पेज को थोड़ा नीचे लेके जाएंगे।
तो यहाँ आपको दो ऑप्शन दिखाई देगा फिर से, एक होगा वीपीए, मतलब यहाँ पे आपको अपना वर्चुअल पेमेंट आईडी से भी आप पेमेंट कर सकते हो, या फिर सेकंड में है क्यूआर कोड, या फिर आप यहाँ क्यूआर कोड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे क्यूआर कोड निकल कर आ जाएगा। इस क्यूआर को आप अपने मोबाइल से स्कैन करके भी पेमेंट कर सकते हो। तो यहाँ पे हम क्यूआर कोड को स्कैन करके पेमेंट करेंगे। तो मैं अपने मोबाइल पे कोई सा भी यूपीआई ऐप को ओपन करूँगा और इस क्यूआर कोड को स्कैन करके पेमेंट कर देता हूँ जल्दी से। आप भी अपना पेमेंट अपने मोबाइल से किसी भी यूपीआई ऐप से पेमेंट कर सकते हो। तो यहाँ पे मैंने जो है पेमेंट कर दिया है फ्रेंड्स, और यहाँ लिखा भी आ गया है your transaction status is success. यहाँ ओके करेंगे। यहाँ हम थोड़ी देर वेट करेंगे। यहाँ पे कहीं पर भी आपको क्लिक नहीं करना है, आपको ऐसे ही रहने देना है। ये ऑटोमेटिकली जो है वो रिडायरेक्ट होगा। इसके बाद यहाँ पे पेमेंट जो है वो सक्सेस हो गया है और यहाँ लिखा आ गया है the challan payment is successful. और यहाँ साइड में आपको डाउनलोड का ऑप्शन दिखाई देगा। यहाँ क्लिक करके आप अपने चालान को मतलब एक्नॉलेजमेंट को यहाँ से डाउनलोड करके रख सकते हो। नीचे आपको आपका सारा डिटेल्स देखने को मिलेगा और यहाँ नीचे भी आप डाउनलोड पे क्लिक करके इस एक्नॉलेजमेंट को यहाँ से डाउनलोड कर सकते हो। तो यहाँ मैं आपको डाउनलोड पे क्लिक करके इस एक्नॉलेजमेंट को डाउनलोड करके दिखा देता हूँ आप लोगों को। तो यहाँ पे जो है एक्नॉलेजमेंट वो डाउनलोड हो गया है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। यहाँ पे हमारा जो सारा डिटेल्स है वो यहाँ पे शो हो रहा है। इसके बाद फिर से इनकम टैक्स का जो होम पेज है उस पर चले आएंगे। तो यहाँ पे हमें फिर से और एक काम करना होगा। तो यहाँ हम तीन चार घंटे बाद यहाँ फिर से लिंक आधार स्टेटस पे क्लिक करेंगे। और हो सकता है आपको वहाँ पे तीन चार घंटे में भी नहीं हो, एक से दो दिन के बाद आप चेक कर लेना। अगर आप यहाँ पे तुरंत लिंक आधार स्टेटस पे क्लिक करके फिर से चेक करोगे तो यहाँ पे फिर से वही ऑप्शन दिखाई देगा, PAN not linked with Aadhaar बोल के। जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ, मैं यहाँ अभी मैंने अप्लाई किया था, मतलब पेमेंट कर दिया था। तो यहाँ मैं तुरंत फिर से यहाँ लिंक आधार स्टेटस पे क्लिक करता हूँ और यहाँ अपना पैन नंबर और Aadhar Card नंबर फिल करके फिर से यहाँ व्यू लिंक आधार स्टेटस पे क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हो फिर से यहाँ पे लिखा आ गया है PAN not linked with Aadhaar बोल के। तो यहाँ पे आपको घबराना नहीं है, हमने जो है हमारा जो पेमेंट है वो कंप्लीट हो गया है, सक्सेस हो गया है। तो यहाँ पे हमको कम से कम तीन चार घंटे बाद फिर से इस लिंक पे आ जाना है, लिंक आधार स्टेटस पे, और फिर से यहाँ पे स्टेटस चेक कर लेना है। तो फ्रेंड्स यहाँ मैं लगभग तीन घंटे बाद फिर से चेक करूँगा। तो यहाँ मैं साइट पे जो लिंक आधार बोल के एक ऑप्शन है इस पर क्लिक करता हूँ और यहाँ अपना PAN Card नंबर एंटर करूँगा और इसके बाद Aadhar Card नंबर फिल करूँगा और यहाँ वैलिडेट पे क्लिक करूँगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे लिखा आ गया है your payment details are verified, please click on to continue proceed with submission of Aadhaar PAN linking request. और यहाँ नीचे हमारा चालान सीरियल नंबर दिखाई देगा, इसके बाद बी एस आर कोड दिखाई देगा, इसके बाद अमाउंट यहाँ पे शो करेगा कितना हमने पे किया था, और इसके बाद डेट ऑफ पेमेंट यहाँ पे शो करेगा कितने तारीख को हमने पेमेंट किया था।
और यहाँ नीचे कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ ऊपर हमारा PAN Card नंबर और Aadhar Card नंबर शो करेगा और यहाँ नेम एज पर आधार पे आपका जो नाम है वो टाइप करोगे और इसके बाद अपना फ़ोन नंबर एंटर करोगे, जो भी आपने पेमेंट करते टाइम दिया था अपने फ़ोन नंबर, वो फ़ोन नंबर यहाँ पे टाइप करेंगे। और यहाँ नीचे आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेगा। पहला है I have only year of birth in Aadhaar card. अगर आपके Aadhar Card पे खाली बर्थ दिया गया है और डेट ऑफ मंथ नहीं दिया है तो आप इस ऑप्शन को टिक करोगे। और अगर आपके Aadhar Card पे फुल Date of Birth दिया गया है तो आप सेकंड ऑप्शन को टिक करोगे। तो यहाँ हम सेकंड ऑप्शन पे टिक करेंगे और पहला जो ऑप्शन है उसे हम टिक नहीं करेंगे। इसके बाद यहाँ लिंक आधार पे क्लिक करेंगे। इसके बाद आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी भेजा जाएगा, उस ओटीपी को आप यहाँ टाइप करेंगे और यहाँ नीचे वैलिडेट पे क्लिक करेंगे। अगर आपका कोड, अगर आपको ओटीपी रिसीव नहीं होता है तो यहाँ रिसेंट ओटीपी आप कर सकते हो, तो फिर से आपका जो ओटीपी है वो आपको मिल जाएगा। तो यह वैलिडेट पे क्लिक करते ही यहाँ पे लिखा आ गया है your Aadhaar PAN linking request has been received and sent for validation. मतलब हमारा जो आधार पैन लिंकिंग का जो रिक्वेस्ट है वो सक्सेसफुली सबमिट हो गया है और इसे जो है अभी वैलिडेट करेंगे। तो इसके लिए थोड़ा दो तीन दिन लग सकता है। यहाँ पे भी लिखा है फोर्टी एट आवर्स लगेगा बोल के, मतलब दो दिन लग जाएगा लगभग। उसके बाद हमारा जो PAN Card है वो Aadhar Card से सक्सेसफुली लिंक हो जाएगा। इसके बाद फिर से हम यहाँ इनकम टैक्स के ऑफिशियल वेबसाइट में आके लिंक आधार स्टेटस पे क्लिक करके अपना पैन नंबर और Aadhar Card टाइप करके यहाँ पे स्टेटस चेक करेंगे। तो अगर हमारा PAN Card और Aadhar Card link हो जाता है तो यहाँ पे ऐसा लिखा आ जाएगा your PAN number is already linked to given Aadhaar number. इसका मतलब ये होगा कि आपका जो PAN Card है वो आपके Aadhar Card के साथ सक्सेसफुली लिंक हो गया है। तो फ्रेंड्स, इस तरह से आप अपने PAN Card को आपके Aadhar Card के साथ लिंक कर सकते हो। तो बस इतना ही था आज के इस वीडियो में। I hope हमारे वीडियो आप लोगों को बहुत अच्छी लगी है। अगर आप लोगों को हमारे वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। मैं आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में और किसी नई टॉपिक के साथ फिर मिलूंगा। तब तक के लिए जय हिंद।